हाई फ्रेंड्स, आज तक कितने लोगोंने चांद की धरती पे पेर रखा है, कौन-कौन से देज है जो एस्ट्रोनोट को चांद पे पहुँचा है, कौन गया ता पहले और लास्ट में कौन गया था, आए देखते हैं। लेट 1950s के बाद, अरली 1970s में अमेरिका और सोवियट यूनियन आज का जो रस्या कहा जाता है, इन दोनों के बीच में कौल्ड वर्च चर रहा था, कि पहले स्पेस में कौन जाए, वो एक दुसरी को दिखाना चाहते थे कि टेक्नोलोजी एंड इंटिलेक्चियल स्पिरियर् भी रेस में था, इसलिए इसको स्पेस रेस भी कहा जाता है, ओक्टबर 4, 1957 में सोवियट यूनियन ने आर्टिफिसल सेटेलाइट लोंच्ट किया, जिसका नाम था स्पोटनिक्वन, स्पोटनिक्वन दुनिया का पहला सेटेलाइट था, जो अर्थ के ओर्बिट में पहु जिसका नाम था स्पोटनिक्वन, और यह दुनिया का पहला ऐसे सेटेलाइट था, जिसमें फिमेल डॉग को भीजा गया था, और उसका नाम था लाइका, लाइका कोई ट्रेन डॉग नहीं था, वो मोस्को की गली में से उठा के स्पोटनिक्वन दू मिशन के लिए यूज किया गया था, उसके उपर, लिविंग और्गेनिजम के उपर क्या इफेक्ट पढ़ती है, लाइका स्पेस्क्राफ्ट के लॉँचिंग स्टेज के वक्त जिन्दा थी, पर थोड़े घंटों के बाद, स्पेस्क्राफ्ट कंट्रोल सिस्टम फेल हो गया, और लाइका सर्व कोई नहीं कर पाई और उसकी टैथ हो गई, जैनवरी 31st 1958, दो महिने के बाद USA ने एक्स्पोरर वन नामकी फर्स्ट सैटलाइट लॉंच्ट की और ये डाइडेक्ट रिस्पोंस था सोवेट यूनियन को कि हम भी रेस में है, एक्स्पोरर वन USA की पहली सैटलाइट थी, एक सप्टेंबर 12, 1959, लुना-2 स्पेसक्राफ्ट सोवेट यूनियन ने मून पर जाने के लिए लॉंच्ट किया, लुना-2 दुनिया का पहला स्पेसक्राफ्ट था, जो मून की धर्ती पे पहुचा था, पर उसका उद्दिश्य सौफ लेंडिंग नहीं था, लुना-2 सौफ ल बेजना था, अब तक जो भी मैंने स्पेसक्राफ्ट के बारे में बताया, कोई एस्ट्रोनोट उसमें नहीं था, कोई यूमन नहीं था, सिर्फ स्पूटनिक-2 में एक फिमेल डॉक थी, आखिर में सोवेट यूनियन ने एस्ट्रोनोट को स्पेस में भेजा, एप्रेल 12, 1961 में सोवेट यूनियन ने वास्ट्रोक 1 मिशन लॉंच्ट किया, उसमें एक एस्ट्रोनोट था, जिसका नाम था, यूरी गगारीन, वो दुनिया का पहला यूमन था, जो स्पेस में गया था, और अर्थ के ओर्बिट का एक राउंड पूरा किया था, यूरी गगारीन 108 मिन होगा कि सोवेट यूनियन ने उसके एस्ट्रोनोट को पहले स्पेस में बिजा, ये सुनकर USA ने मे 5 1961 में एलन सेफर को स्पेस में बिजा, मिशन का नाम था, फ्रीडम 7 मिशन और ये बना था USA का पहला एस्ट्रोनोट जो स्पेस में गया था, पर वो अर्थ के ओर्बिट त ने पृत्वी का एक चक्कर लगाया था, दो साल बाद, फेबुर्वारी 3, 1966 में सोवेट यूनियन ने चान की धर्थी पे दुनिया का पहला रोबोटिक स्पेस काफ्ट सौफ लेंड किया था, और सोवेट यूनियन ने फिर से हिस्ट्री क्रियेट कर ली थी, और फिर सुर अपुलो 1 लॉंच्ट किया था, जिसमें 3 एस्ट्रोनाट्स पेठे थे, गस क्रिशॉम, एड़ वाइट एन रोजर भी चाफ है, अनफॉर्चुनेटली प्री लॉंचिंग में वो कुछ प्लक्स आउट टेस्ट कर रहे थे, और उस दोरान आग लग गई और तीनों एस्ट एस्ट्रोनाट्स यूमन्स को मून के और्बिट तक पहुँचाया गया था, और सेफली अर्थ पे लाया गया था, इसमें 3 एस्ट्रोनाट्स पेठे थे, जिसका नाम था फ्रेंक बोमेन, जेम्स लॉवेल, विलियम एंडर्स, कोई एस्ट्रोनाट्स मून के धरती पे लें इसमें 3 एस्ट्रोनाट्स पेठे थे, निल आम्स्ट्रोंग जो कमांडर था, बस एलडरीन, लुनार मॉडिल पाइलोट था, माइकल कॉलिंस, कमांडर मॉडिल पाइलोट था, और निल आम्स्ट्रोंग दुनिया का पहला यूमन था, जो चान की धरती पे पैर रखता है, और जब उसने पैर रखा तब, उसका पहला सेंटेंस यह था, इसका मतलब होता है, यह मनुस्य के लिए एक छोटा कदम है, पर मानव जाते के लिए एक बड़ी चलांग है, और बर्ज एलडरीन, दूसरा था, तिसरा माइकल कॉलिंस, जो कमांडर मॉडिल पाइलोट था, वो मून पर नहीं जाता है, वो अंत्रिक्स के मुख्या भाग में रहता है, और मून के और्बिट में होता है, वे सुनिश्चित करते हैं कि अंत्रिक्स यान सुरक्षित रहे, और सभिप को पूर्थवी पर वापिस लाने के लिए तैयार रहे, पीट से यूएस ने नवें कमांडर मॉडिल पाइलोट था, चाल्स पीट कॉन्राड एन एलन बीन जो मून की धर्थी पे लेंड हुए थे, और रिचार्ड जॉर्डन कमांडर मॉडिल पाइलोट था, वो मून पर लेंड नहीं हुआ था, जैसे कि मैंने बताया कमांडर मॉडिल पाइलोट मून के और में अंत्रिक्स यान जो गुमता है उसमें बैठा होता है और मिशन कंट्रोल के साथ वो कॉम्यूनिकेट करता है अगें अपलो 14 फेबुरुवारी 1971 एलन सेफर कमांडर हैद गर मिश्ल मुद्र तूष रोसा कमांडर पिलॉत सुक्शफफ बैंडे नो अपलो 15 जूल 1907 वीज्र कमांडर चामडर फिलुट अल्फट वर्च वर्ड इन वार्ड न कमांडर फिलुट अपुश्फफट एल्फыл कि यंडे ञंडरों पिलुवे अपलो 16 अपरिल लास्ट अपोलो 17 बिसेंबर 1972 यूजिन शैनन कमांडर, हैरिसन स्मीथ, लुना मोडूल पाइलोट और लोनाल्ड इवान्स, कमांडर मोडूल पाइलोट ये भी सक्सेस्फुल लेंडन ओन दे मून. अपोलो जो मिशन्स थे, वो सारे USA के थे, और लास्ट अपोलो 17 मिशन जो था, उसके बाद आज तक किसी भी यूमन ने मून पर लेंड नहीं किया, जो 12 लोग मून पर गए, वो सारे USA के थे, इसलिए जो रेश चल रहा था सोवेट यूनियन और USA की बीच में, उसमें USA जीत जाता है क्योंकि सोवेट यूनियन ने कभी भी मून लेंडिंग प्रयास नहीं किया था, और आज तक किसी भी कंट्री ने एस्ट्रोनोट्स को मून पर नहीं बेजा था, सिवाए नासा USA ने, हमारे इसरो के जो चेर्मेन है, सोमनाथ, उन्होंने कहा है कि 2040 तक हम एस्ट्र नोट्स को चांद पर भी भीजेंगे